For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Moviez Adda.
ये तो सभी जानते हैं कि Bigg Boss thirteen का ग्रैंड प्रीमियर कल एयर होने वाला है और फैंस को इस सीजन के कंटेस्टेंट्स के अलावा बिग बॉस हाउस की पहली झलक देखने के लिए भी काफी एक्साइटमेंट है। वेल, इन फैंस के लिए हम लाए हैं एक खास खबर। हालांकि Bigg Boss thirteen कल शुरू होने वाला है, लेकिन आज रात डांस दीवाने के ग्रैंड फिनाले एपिसोड के दौरान हमें मिलेगा बिग बॉस हाउस का एक्सक्लूसिव टूर, और वो भी हम आपके हैं कौन के प्रेम और निशा के साथ। जी हाँ, सोशल मीडिया पर एक प्रोमो क्लिप से हमें ये पता चला है कि Madhuri Dixit नेने और सलमान खान देने वाले हैं सभी को बिग बॉस हाउस का स्पेशल टूर। इस टूर में माधुरी और सलमान की जोड़ी एवरग्रीन लग रही थी और दोनों की केमिस्ट्री आज भी उतनी ही फ्रेश है जितनी कि हम आपके हैं कौन के दौरान थी। वेल, इस अमेजिंग जोड़ी के साथ बिग बॉस हाउस का टूर वाकई में कमाल का है और प्रोमो क्लिप में हमने देखा कि इंटीरियर्स काफी वाइब्रेंट और कलरफुल हैं। माधुरी ने तो घर के किचन एरिया को एक नया नाम देते हुए उसे घर का पॉलिटिकल कैपिटल भी कह दिया है। इसके बाद इन दोनों ने सलमान के कुछ हिट गानों पर डांस भी किया। अब इतने दमदार क्लिप को देखकर हम सबको आज के डांस दीवाने फिनाले के साथ साथ कल के Bigg Boss thirteen के प्रीमियर का भी बेसब्री से इंतजार रहेगा, है ना?
दबंग थ्री का ट्रेलर से पहले आएगा music. Yes, well hello guys, welcome to Moviez Adda. This is your host and दोस्त ज्योति नाहक। दबंग थ्री का ट्रेलर लेट से आएगा, लेकिन पोस्टर तो एक आ ही चुका है, अब गाने पहले आने वाले हैं। जी हाँ, ये फाइनली में रिवील हो चुका है, एक वेबसाइट के जरिए बात कही जा रही है और ऐसे रूमर्स हैं कि गाने पहले आएंगे। अब भाई सलमान हर बार कुछ ना कुछ यूनिक और एंटीक लेकर आते हैं और इस बार ये एंटीकनेस आई है कि इस बार गाने पहले आने वाले हैं और ट्रेलर जो है फिल्म का वो बाद में आएगा। हालांकि जब एक मोशन पोस्टर आया था, एक तरीके से सलमान का एक डायलॉग रिवील हुआ था, वहां पर ऑडियंस फ्लैट हो गई थी और सब एक्साइटेड थे ट्रेलर के लिए। लेकिन अब ट्रेलर तो नहीं आएगा, लेकिन गाने उससे पहले आ जाएंगे। शायद एक गाना पहले आएगा, वो कौन सा ट्रैक है, टाइटल ट्रैक है सोनाक्षी और सलमान का रोमांटिक ट्रैक या फिर सई और सलमान का रोमांटिक ट्रैक है, जो भी है, लेकिन एक्साइटमेंट बनी रहेगी क्योंकि सलमान का दबंग थ्री का कुछ भी आएगा तो हम सबको वो भाएगा ही भाएगा। सो, आपको कितना एक्साइटमेंट है सॉन्ग्स के लिए कमेंट सेक्शन में जाके मुझे बताइए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए हमारे चैनल Moviez Adda को। मैं हूं ज्योति नाहक, साइनिंग ऑफ। सलमान खान को बच्चों से कितना प्यार है ये हम सभी जानते हैं और ऐसा ही कुछ प्यार दिखाते हुए नजर आए हाल ही में सलमान डांस दीवाने के सेट्स पर। Yes, well hello guys, welcome to Moviez Adda. This is your host and दोस्त ज्योति नाहक। सलमान खान नजर आए डांस धमाका करते हुए और साथ ही साथ बच्चों के साथ मस्ती करते हुए। वेल uh, जब सलमान डांस दीवाने के सेट्स पर पहुंचे, जहां पर वो Madhuri Dixit के साथ भी डांस करते हुए नजर आए, एपिक मोमेंट्स क्रिएट करते हुए नजर आए, वहीं पर जब छोटे छोटे बच्चों ने उनसे कहा कि सर आपकी बिग बॉस की जो फिल्म रिलीज हो रही है, और भाई सलमान जो है वो खुशी से इतना जोर से हंस पड़े because वो बच्चों की जो मासूमियत होती है ना, वो नजर आई। जिस तरीके से सलमान ने ऐसी बातें कही और साथ ही साथ सलमान ने ये भी कहा कि आ, हाँ जो बिग बॉस की मेरी फिल्म रिलीज हो रही है बिल्कुल ठीक, और कुछ इसी तरीके से सलमान भी बच्चों के साथ मस्ती करते नजर आए। फिर बच्चों ने जो है वो सलमान को चैलेंज किया कि आप हमारे डांस दीवाने के घर पर आए हैं तो अब आपको हमारी बात माननी पड़ेगी और हमारे साथ पंजा लड़ाना पड़ेगा। जी हाँ, तो बच्चों के साथ पंजा लड़ाते हुए सलमान खान नजर आए, जहां पर सलमान ने काफी हद तक बच्चों के साथ पंजा लड़ाया और पंजा लड़ाते वक्त वो हार भी गए। वह सलमान और बच्चों की बॉन्डिंग हम सभी जानते हैं। डांस किया सलमान ने डांस दीवाने के सेट्स पर, बिग बॉस को एक तरीके से बिग बॉस का प्रमोशन था, डांस किया, मस्ती हुई, बच्चों के साथ खेलना कूदना हुआ। इतना फन एपिसोड है ये, आप लोग जरूर एंजॉय कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में जाके बताइए मुझे कि सलमान और बच्चों की नोकझोंक आपको कैसी लगती है। कमेंट सेक्शन में जाके बताइए। This is your host and दोस्त Jyoti Nahak signing off.
We hear the budget of Housefull four is more than Bahubali. Is it true? Sir, ये मेलबर्न में बैठी मीडिया जानना चाह रही है सर।
इसको कैसे मालूम है?
सर ये सवाल ये सवाल ऑब्वियसली स्टूडियो को पूछा जाए, because वही जो जैसे अक्षय सर ने इंट्रोड्यूस किया था the Dhanwan, the fox, so I think so they are better people to जज।
हाँ, या
मैं मैं तो अपनी रिक्वायरमेंट्स दे देता हूँ, but it's up to them as to how they.
इन्होंने चेक काटा।
एक बात बता, कैसे हो सकता है जब सिक्सटी फाइव डेज में बनी हुई फिल्म को कैसे हो सकता है यार?
अरे वो देखें,
ना sir, Melbourne ji
I I just I just feel
आ, बिल्कुल नहीं। आ, ये ये फिल्म हमने करीबन सिक्सटी फाइव सेवेंटी डेज में बना दी थी, तो उसका बजट और इसका बजट ज़मीन आसमान का फ़र्क है। एंड uh, मुझे लगता है uh, हमने ये करीबन एटी एटी फाइव करोड़ में बना ली ये फिल्म। एंड uh, बाकी जितना कुछ और था जो लिया था फॉक्स से, वो बाकी मैंने निचोड़ लिया।
मैं यही है कि बिना अक्षय जी के बजट के ये बाहुबली से कम है।
फिल्म इंडस्ट्री के अनस्पोकन रूल्स में से एक है सलमान खान का ईद पर फिल्म रिलीज करना। जी हाँ, बीते कई सालों से भाईजान ईद पर अपने फैंस को देते हैं एक बड़ा तोहफा। इस बार भी ईद पर उनकी फिल्म भारत ने किया था बड़ा धमाका। वेल, इस फिल्म की रिलीज के बाद भाईजान सीधे दबंग थ्री की शूटिंग में बिजी हो गए, जो कि क्रिसमस वीक में रिलीज होने वाली है। इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं प्रभु देवा। और अब खबर आई है कि सलमान खान और प्रभु देवा दबंग थ्री के बाद एक और प्रोजेक्ट के लिए हाथ मिला रहे हैं और ये फिल्म ईद ट्वेंटी ट्वेंटी में रिलीज होगी। हालांकि पहले सलमान खान संजय लीला भंसाली की फिल्म इंशाअल्लाह पर काम करने वाले थे, पर अब जो ये फिल्म शेल्फ हो गई है तो सभी को भाईजान की अगली अनाउंसमेंट का इंतजार था और अब सलमान की इस अनाउंसमेंट से फैंस के बीच खुशी की लहर छा गई है। सलमान ने साथ ही कंफर्म किया है कि इस फिल्म का टाइटल राधे नहीं होगा। हालांकि फिल्म की स्टोरी लाइन और कास्टिंग के बारे में कोई और खुलासा नहीं हुआ है, फिर भी फिल्म की अनाउंसमेंट भी फैंस को खुश करने के लिए काफी है। तो क्या आप भी सलमान और प्रभु देवा की ईद ट्वेंटी ट्वेंटी कोलैबोरेशन के बारे में जानकर एक्साइटेड हैं?
अपनी राय हमें जरूर बताएं।
Salman Khan finally नजर आने वाले हैं डांस दीवाने के सेट्स पर। जी हाँ, Madhuri Dixit सलमान खान की केमिस्ट्री कितनी स्ट्रॉन्ग है ये हम सभी जानते हैं। चाहे हम आपके हैं कौन के ज़माने से लेकर साजन तक हर फिल्म में धमाकेदार केमिस्ट्री रही है और ये वापस से हमें देखने को मिलेगी डांस दीवाने के सेट्स पर जब सलमान और माधुरी एक साथ डांस करते नजर आएंगे। वेल, सलमान वहाँ पर रिसेंटली नजर आए उसके ग्रैंड फिनाले के एपिसोड में और ऑफकोर्स डांस दीवाने खत्म होते ही बिग बॉस सीजन तेरह शुरू होने वाला है, सो उसके लिए भी बहुत एक्साइटमेंट है। कहीं ना कहीं उसी की प्रमोशन के लिए सलमान नजर आए वहाँ पर और खूब मस्ती मजाक होती हुई नजर आई। और जब सलमान और माधुरी मिलते हैं तो वो आइकॉनिक मोमेंट हम आपके हैं कौन का रिक्रिएट ना हो ऐसा तो हो ही नहीं सकता। और इसी वजह से you know कहीं ना कहीं uh, वो एपिसोड भी हर बार जब भी सलमान और माधुरी कहीं मिलते हैं किसी भी एपिसोड में या किसी भी रियलिटी शो में तो वो टी आर पी रेटिंग्स को फाड़ के निकलता है और इस बार भी ग्रैंड फिनाले में कुछ ऐसा ही होने वाला है। सो आप लोग कितना एक्साइटेड है डांस दीवाने के ग्रैंड फिनाले के लिए और उसके बाद तुरंत आने वाला है बिग बॉस सीजन तेरह, सो उसके लिए कितना एक्साइटमेंट है कॉमेंट सेक्शन में जाके बताइए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए हमारे चैनल Moviez Adda को। मैं हूँ Jyoti Naha, signing off.
Bigg Boss तेरह इसी हफ्ते से शुरू होने वाला है और सभी को इस शो के प्रीमियर एपिसोड का बेसब्री से इंतजार हो रहा है, जब सलमान खान आकर हमें इस सीजन के कंटेस्टेंट से मिलवाएंगे। कुछ दिन पहले हमने आपको बिग बॉस हाउस की कुछ तस्वीरें भी दिखाई थी और अब हम लाए हैं बिग बॉस से जुड़ी एक और बड़ी खबर। सूत्रों के अनुसार छोटे पर्दे की स्टार रश्मि देसाई भी इस बार शो का हिस्सा बनेंगी और कहा जा रहा है कि रश्मि इस शो के लिए मेकर्स से एक करोड़ बीस लाख डिमांड कर चुकी हैं। वेल, अमाउंट्स को लेकर तो हमें कोई कॉन्फर्मेशन नहीं मिला है, पर हाँ, एक लीडिंग पोर्टल ने ये रिवील किया है कि रश्मि शो पर अपने बॉयफ्रेंड अरहान के साथ एंटर करने वाली हैं। इतना ही नहीं, हमें ये भी खबर मिली है कि रश्मि और अरहान शो पर ही एक दूसरे से शादी भी करेंगे। मगर ऐसा होता है या नहीं, ये तो शो के शुरू होने के बाद ही पता चलेगा। फिलहाल बस इतना ही, मगर बिग बॉस तेरह से जुड़ी ऐसी कई मजेदार खबरों के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और अपने कमेंट्स नीचे दिए सेक्शन में शेयर करते रहिए।
हाल ही में बिग बॉस सीजन तेरह का you know premiere launch हुआ था बिग बॉस अभी कुछ ही दिनों पहले, जहां सलमान खान ने स्वैग से एंट्री ली थी मेट्रो से और अब सलमान बिग बॉस के प्रीमियर की तैयारियों में लग चुके हैं। और सोर्सेस के अकॉर्डिंग ऐसे पिक्चर्स वायरल हो रही है जहां पर सलमान खान किक टू के सॉन्ग यार ना मिले पर परफॉर्मेंस करते नजर आए हैं। अब वेल ये डेविल परफॉर्मेंस सलमान ने दी है प्रीमियर नाइट पर और उसके कुछ पिक्चर्स भी वायरल हो रहे हैं। डेविल तो नजर आ ही रहा है, लेकिन आप सलमान का एक्चुअल अवतार, स्वैग अवतार देखेंगे जरूर बिग बॉस की प्रीमियर नाइट पर। धमाकेदार एक्सपीरियंस होने वाला है because इस बार सारे सेलिब्रिटी कंटेस्टेंट्स हैं और साथ ही साथ सलमान इस बार दो गुना ज़्यादा तेज़ी से you know हर चीज़ हो रही है इस बार बिग बॉस में, तो वो देखना काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प होगा। सलमान को लाइव परफॉर्म करते देखना बहुत एक्साइटिंग होता है हर बार, सो इस बार भी एक्साइटिंग होगा। आप लोग कितना एक्साइटेड है सलमान की परफॉर्मेंस के लिए कॉमेंट सेक्शन में जाकर मुझे ज़रूर बताइएगा एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए हमारे चैनल Moviez Adda को। This is Jyoti Nahak signing off.